Hello friends, welcome back to Active Mind. तो जो हमारी सीरीज चल रही थी biology based on class eleventh and twelfth, उसको हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारा चैप्टर है वो है cell theunitoflife, जिसमें हमने सेल के बारे में, सेल की डिस्कवरी, सेल के टाइप्स, प्रोकैरियोटिक सेल, ये सब जो है डिस्कस कर चुके हैं। और यूकैरियोटिक सेल में हम यहाँ पे उसके स्ट्रक्चर को डिस्कस कर रहे थे, उसमें मैंने आपको plasma membran के बारे में बता दिया है। और आज का हमारा टॉपिक है सेल वॉल। क्या है? सेल वॉल। तो आज का हमारा टॉपिक है सेल वॉल। इसको जो है हम यहाँ पे डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको plasma membran के बारे में बताया, तो हम बाहर से अंदर की तरफ चल रहे हैं। तो ये जो plasma membran अभी है इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए सेल वॉल जो होता है, ये मतलब इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने आपको plasma membran में बताया था कि जो plasma membran होता है वो कैसा होता है, लिविंग होता है। एक सेकेंड फ्रेंड्स, जो plasma membran होता है वो लिविंग होता है, जबकि जो सेल वॉल होता है वो कैसा होता है, डेड होता है, यानी हम कह सकते हैं कि ये नॉन लिविंग होता है। अब ये नॉन लिविंग क्यों होता है अभी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन अभी के लिए इतना याद रखिए, सेल वॉल कैसा होता है, नॉन लिविंग होता है, यानी डेड होता है। अब जब ये सेल वॉल जो होता है, तो मैंने आपको ये भी बताया कि सेल वॉल जो है, जो है ये एनिमल सेल में नहीं पाया जाता। सेल वॉल एनिमल सेल में नहीं पाया जाता, ये पाया जाता है प्लांट्स में, प्रोटिस्ट में। प्रोटिस्ट में भी, वो भी कुछ प्रोटिस्ट में। जैसे प्रोटिस्ट में आप देखेंगे जब हम इसका क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो वहाँ पे diatoms, dinoflagellate, euglenoid, slime mould, protozoa, ये उसकी कैटेगरी होती हैं। तो वहाँ पे केवल डाइएटम, डाइनोफ्लैजिलेट्स में सेल वॉल पाया जाता है, जबकि यूग्लिनॉइड, स्लाइम मोल्ड में क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि cell wall present in all protist, तो आप बोलेंगे ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। लेकिन मैं इसका क्विज करवा दूंगी टेलीग्राम पे ताकि आपको क्लियर हो जाए। लेकिन अगर आप बोलते हैं कि cell wall present in some protist, तो ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। तो इसको आप ध्यान रखना कि सेल वॉल जो है वो कुछ प्रोटिस्ट में पाया जाता है, ऑल में नहीं पाया जाता। तो उसके बाद जो है सेल वॉल और कहाँ पे पाई जाती है, प्रोकैरियोटिक सेल में भी पाया जाता है, जहाँ पे हम पढ़ते हैं मोनेरा किंगडम, तो वहाँ भी सेल वॉल जो है पाई जाती है। और फ्रेंड्स आप देखेंगे फंजाई में भी सेल वॉल पाई जाती है, एल्गी में भी सेल वॉल पाई जाती है। तो अब मतलब ये मैं जो बता रही हूँ कि प्लांट में पाई जाती है, प्रोटिस्ट में पाई जाती है, फंजाई में पाई जाती है, तो आप सोचेंगे फिर डिफरेंस क्या है। तो फ्रेंड्स डिफरेंस यहाँ पे होता है इसके कंपोजिशन में, यानी जि-, जैसे प्लांट सेल का जो सेल वॉल है वो उसका कंपोजिशन अलग होगा, फंजाई का अलग होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है तो आपको इतना तो पता होगा कि जो प्लांट सेल होता है वो किसका बना होता है, हम बोलते हैं सेलुलोज का। जो प्लांट सेल वॉल होता है वो सेलुलोजिक होता है, वो सेलुलोज का बना होता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं जो प्रोकैरियोट्स होता है उसका सेल वॉल किसका बना होता है, मैं तो ये आपको बता चुकी हूँ। तो अगर आपको याद हो तो आप कमेंट में लिख दीजिए कि जो प्रोकैरियोट है उसका सेल वॉल किस चीज़ का बना होता है। तो फ्रेंड्स वो बना होता है पेप्टाइडोग्लाइकेन, जिसको हम म्यूरिन बोल देते हैं, तो इसको आप ध्यान रखना। फंजाई का जो सेल वॉल होता है वो काइटिन का बना होता है। एल्गी का जो सेल वॉल होता है वहाँ पे cellulose plus galactose plus calcium carbonate और मैनन्स भी। तो यहाँ पे मतलब अलग-अलग हो सकते हैं। जैसे हम एल्गी का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो उसमें red algae, green algae, brown algae, तो कैल्शियम कार्बोनेट का जो सेल वॉल है वो मैक्सिमम रेड एल्गी में होता है। तो इस तरह से मतलब यहाँ पे आप केवल ये नहीं बोल सकते हैं कि एल्गी का जो सेल वॉल होता है वो केवल सेलुलोज का बना है, वहाँ पे सेलुलोज, गैलेक्टोज, कैल्शियम कार्बोनेट सब हो सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए प्लांट cellwall सेलुलोज तो होता ही है, इसके साथ साथ यहाँ पे हेमी सेलुलोज, पेक्टिन, प्रोटीज, प्रोटीन ये सब भी यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे जो फंजाई होता है वो उसका सेलुलोज बना, उसका सेल वॉल बना होता है काइटिन का। काइटिन क्या होता है, पॉलीमर ऑफ नेक, जो कि हम पढ़ेंगे बायोमोलिक्यूल में। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जो सेल वॉल है वो एनिमल को छोड़ के प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है, फंजाई में पाया जाता है, एल्गी में पाया जाता है, प्लांट में पाया जाता है। जो फंजाई होता है उसका सेल वॉल काइटिन का बना होता है, एल्गी का cell wall cellulose plus galactose plus calcium carbonate plus mannans का बना होता है, plant cell wall cellulose, hemicellulose, pectin, protein ये सब चीज़ों का बना होता है। तो फ्रेंड्स ये आपको क्लियर होगा। अभी हम इसको देखेंगे लिखा हुआ, लेकिन अभी बस आप ध्यान से सुनते जाइए, तो इतना आपको क्लियर हो गया होगा। तो इसका स्ट्रक्चर पढ़ने से पहले हम ये भी देख लेते हैं कि इसका फंक्शन क्या होता है। तो सोचिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा सेल वॉल है, सेल वॉल क्या है, ये रीजन हमारा, ये हमारा है सेल वॉल। तो आप बताइए ये जो सेल वॉल है ये इसके अंदर में सारे हमारे ऑर्गेनेल्स पड़े हैं, तो ये सेल वॉल क्या कर रहा है, ये एक बाउंड्री की तरह हो गया। तो ये जो है हमारे, हमारा जो सेल है उसको एक शेप दे रहा, एक साइज, एक शेप, यानी इसके शेप और साइज को कौन फिक्स कर रहा है, ये सेल वॉल फिक्स कर रहा है इसके शेप और साइज को कर रहा है ना। हाँ, तो इसका जो सेल वॉल है ये इसके शेप और साइज को फिक्स कर रहा है। और सोचिए फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए यहाँ से कोई जो है ऑर्गेनिज्म इस पे अटैक करता है तो ये सेल वॉल क्या कर रहा है, इससे बचाएगा, यानी ये चीज़ इतनी आसानी से अंदर नहीं जा पाएगी, सेल वॉल पहले उसको रोकेगा। यानी क्या बोल सकते हैं हम कि protect cell from mechanical damage या मैकेनिकल इंजरी, यानी जो सेल वॉल होता है वो सेल को मैकेनिकल इंजरी या मैकेनिकल डैमेज से क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। तो इस बात को भी आप याद रखना। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पे और इसके क्या क्या फंक्शन हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए ये, ये जो है एक सेल है, तो आप देखेंगे ये एक सेल है इस तरह से, इस सेल से यहाँ पे मान लीजिए ऐसे कोई और सेल जो है अटैच हो गया, फिर और सेल यहाँ पे अटैच हो गए, तो ये क्या करेगा फ्रेंड्स, मतलब इस सेल से इस सेल के बीच में इंटरेक्शन कराएगा, यानी सेल टू सेल इंटरेक्शन किसके वजह से होगा, इस सेल वॉल की वजह से होगा। अगर सेल वॉल ना चाहे तो इंटरेक्शन नहीं होगा, लेकिन अगर ये परमिशन देगा तो इंटरेक्शन होगा। तो ये क्या करता है, सेल वॉल जो है सेल टू सेल इंटरेक्शन कराने का भी काम करता है। तो इस बात को भी आप याद रखना। तो अभी तक मैंने आपको क्या बताया, ये शेप और साइज को फिक्स करता है, मैकेनिकल इंजरी से बचाता है, सेल टू सेल क्या करता है, कम्युनिकेशन करवाता है, इन, इंटरेक्शन करवाता है। तो याद रखना। और यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि ये मतलब कोई harmful molecule, large harmful molecule है, उसको भी ये स्टॉप करता है। अब देखिए अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो जैसे मान लीजिए ये हमारा क्या है, सेल वॉल है, ये ग्रीन कलर का है। तो अगर फ्रेंड्स मान लीजिए यहाँ से हम क्या करते हैं, इसका एक पार्ट जो है कट करते हैं, तो जब आप कट करेंगे तो इस तरह से आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, मतलब कुछ इस तरह से इसके अंदर दिखेगा जब हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखेंगे। तो आप यहाँ पे पाएंगे कि इसमें कुछ जो है सेलुलोज माइक्रोफिब्रिल्स पाए जाते हैं, यहाँ पे सेलुलोज माइक्रोफिब्रिल होते हैं और इसके बीच में कुछ कुछ क्या होता है, मैट्रिक्स होता है, और इसी मैट्रिक्स में यहाँ पे हेमीसेलुलोज, पेक्टिन, प्रोटीन्स ये सब जो है पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये याद रखना कि ये जो सेल वॉल है ये बनता कैसे है। तो इसका जो इतना तो आपको पता चल गया कि अगर कोई सेल वॉल है उसको जब हम डिटेल मतलब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो वहाँ पे सेलुलोज माइक्रोफिब्रिल यानी ये जो इस तरह से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं और इसके बीच बीच में मैट्रिक्स पाए जाएंगे, उस मैट्रिक्स में हेमीसेलुलोज, पेक्टिन्स, प्रोटीन्स ये सब चीज़ पाई जाए पाई जाएंगी। लेकिन फ्रेंड्स आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि सेल वॉल जो है ये बनता कैसे है, ये जो सेल वॉल है ये बनता कैसे है। तो आप देखेंगे ये, ये जो हमारा सेल है, मान लीजिए यहाँ से कुछ सिक्रीट करेगा, जो हमारा सेल है, एक मिनट, यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं सेल वॉल। तो जैसे मान लीजिए ये क्या हो गया हमारे सेल के अंदर में, ये हमारा plasma membran हो गया। अब हमारा जो सेल वॉल होता है वो कैसे बनता है, तो फ्रेंड्स यहाँ से कुछ केमिकल जो है सिक्रीट होंगे। क्या होंगे, कुछ केमिकल सिक्रीट होंगे, और केमिकल जब सिक्रीट होगा तो यहाँ पे फॉर्मेशन होगा सेल वॉल का। क्या होगा, यहाँ पे फॉर्मेशन होगा सेल वॉल का, इस तरह से। तो अंदर से यहाँ पे जो है केमिकल सिक्रीट होगा और यहाँ पे सेल वॉल का फॉर्मेशन होगा। तो जो यहाँ पे अभी जैसे plasma membran है और यहाँ से केमिकल सिक्रीट हुआ, और जो अभी ये सेल वॉल बना इसको हम क्या बोलते हैं, पी सी डब्ल्यू यानी प्राइमरी सेल वॉल, यानी अभी जो हमारा एक सेल था उसका जो है plasma membran है। अब जब केमिकल सिक्रीट हुआ तो यहाँ पे जो ये वॉल बना, इसको हम, जो सेल वॉल बना इसको हम प्राइमरी सेल वॉल बोलते हैं। और इस प्रोसेस को यानी हम ये बोल सकते हैं कि cell release chemical to synthesis primary cell wall. क्या मैंने बोला? सेल रिलीज केमिकल्स, यानी सेल क्या कर रहा है? केमिकल रिलीज कर रहा है। क्या करने के लिए? सिंथेसिस करने के लिए सेल वॉल का। तो हम क्या बोल रहे हैं कि cell release chemical to synthesis primary cell wall, process known as intussusception. क्या मैंने बोला? अभी मैं लिख रही हूं, ध्यान से देखिएगा। यानी प्राइमरी सेल वॉल जब बनता है तो यहाँ पे एक प्रोसेस होता है, उसको हम बोलते हैं इंटुससेप्शन। इस टर्म को याद रख लेना कि जब हमारा सेल जो है वो केमिकल रिलीज करता है, क्या करने के लिए? प्राइमरी सेल वॉल को बनाने के लिए। तो ये जो प्रोसेस है, यानी जो हमारा जो सेल है वो रिलीज कर रहा है केमिकल को और प्राइमरी सेल वॉल को बना रहा है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंटुससेप्शन। क्या बोलते हैं? इंटुससेप्शन। तो इस टर्म को आप जो है याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, प्राइमरी सेल वॉल तो बन गया। क्या हुआ? प्राइमरी सेल वॉल हमारा बन गया। अब यहाँ पे बात आती है सेकेंडरी सेल वॉल की। तो हमको ये देखना है कि सेकेंडरी सेल वॉल कैसे बनता है। तो ये जो है हमारा, ये क्या हो गया? प्राइमरी सेल वॉल। अब आप देखेंगे ये जो प्राइमरी सेल वॉल है, तो यहाँ से जो हमारा प्राइमरी सेल वॉल है और जो सेल है फ्रेंड्स, तो प्राइमरी सेल वॉल से यहाँ से क्या होता है, धीरे धीरे यहाँ पे कुछ डिपोजिशन होता है। कैसे होता है? कुछ इस तरह से यहाँ पे क्या होता है, डिपोजिशन होता है। इस तरह यहाँ पे डिपोजिशन होता चला जाता है। और फ्रेंड्स ये क्या होता है हमारा secondary cell wall, S C W, यानी सेकेंडरी सेल वॉल। और फ्रेंड्स देखिए, when secondary cell wall form, when secondary cell wall form, जैसे हम क्या देख रहे हैं कि ये जो है हमारा क्या है, प्राइमरी सेल वॉल। एक सेकेंड, ये जो है हमारा, मान लीजिए इस तरह से ये है हमारा प्राइमरी सेल वॉल, और हमको यहाँ पे, यहाँ से कुछ मतलब डिपोजिशन हुआ और यहाँ पे क्या फॉर्म हो गया, सेकेंडरी सेल वॉल। तो आप एक चीज यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जब सेकेंडरी सेल वॉल यहाँ पे डिपोजिशन हो रहा है तो प्राइमरी सेल वॉल का भी कुछ पार्ट यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, यूज हो रहा है। देखिए ये प्राइमरी सेल वॉल है, ये सेकेंडरी, तो प्राइमरी सेल वॉल का भी कुछ पार्ट सेकेंडरी सेल वॉल बनाने के लिए यूज हो रहा है। तो मैं क्या बोल रही हूँ, when secondary cell wall form, some part of primary cell wall also get utilized, यानी जब सेकेंडरी सेल वॉल फॉर्म हो रहा है तो प्राइमरी सेल वॉल का भी कुछ पार्ट यहाँ पे यूज हो रहा है। और फिर हम इसे क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे क्या हुआ कि some material deposited in PCW ना, तो यहाँ पे क्या हुआ, जो है हमारे प्राइमरी सेल वॉल से कुछ मटेरियल जो है डिपॉजिट हो गया सेकेंडरी सेल वॉल में। तो इस प्रोसेस को हम एक नाम देते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया जब प्राइमरी सेल वॉल बनता है उसको हम इंटूससेप्शन बोलते हैं, लेकिन जब सेकेंडरी सेल वॉल बना जहां पे प्राइमरी सेल वॉल का भी कुछ पार्ट जो है यूज हुआ, वहां से डिपॉजिट हुआ वो, तो हम, तो हम इस टर्म को एक नाम देते हैं, उसका क्या नाम है अभी मैं लिख रही हूं, उसको हम बोलते हैं एक्रीशन। क्या बोलते हैं, एक्रीशन। तो फ्रेंड्स इस टर्म को भी आप याद रखना। तो मैंने क्या बताया, जो हम जैसे मान लीजिए, देखिए यहाँ पे क्या है, एक सेल है, ये क्या है, एक सेल है, और मान लीजिए ये हमारा जो है plasma membran है। तो यहाँ से कुछ जो है केमिकल सिक्रीट हुआ, जब वो केमिकल सिक्रीट हुआ तो यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे बना प्राइमरी सेल वॉल। अब ये जो प्राइमरी सेल वॉल यहाँ पे बना, यानी केमिकल रिलीज हुआ, प्राइमरी सेल वॉल बना, इसको हम बोलते हैं इंटूससेप्शन। अब यही प्राइमरी सेल वॉल क्या होता है, यहाँ पे कुछ डिपोजिशन ऐसे होता चला जाता है, जब ये डिपॉजिट होता चला जाता है तो इसको हम बोल देते हैं सेकेंडरी सेल वॉल, और इस प्रोसेस को हम नाम दे देते हैं एक्रीशन। क्या नाम दे देते हैं, एक्रीशन। देखिए फ्रेंड्स, जो प्राइमरी सेल वॉल होता है वहां पे मैंने अभी आपको दिखाया था, उसमें सेलुलोज होता है, हेमो, हेमी सेलुलोज होता है, पेक्टिन होता है, प्रोटीन्स होता है। लेकिन यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज आ जाती है। एक्स्ट्रा क्या आता है, जब बार बार, मतलब ये लेयर ऐसा है नहीं केवल एक बार ये लेयर फॉर्म हो गया, ये बार बार यहाँ पे डिपोजिशन होता जाता है, होता जाता है, होता जाता है। तो जब ये डिपोजिशन होता जाता है तो यहाँ पे फॉर्म होता है लिग्निन। क्या होता है, लिग्निन। आप जो है लिग्निन टर्म पढ़ेंगे जब हम, आ, जब एनाटॉमी पढ़ते हैं तो वहां पे तो देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे लिग्निन जो है ये एक एक्स्ट्रा आ जाता है। तो जो प्राइमरी सेल वॉल होता है उसमें क्या क्या होता है, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन्स, प्रोटीन्स। और जो सेकेंडरी सेल वॉल होता है यहाँ पे हेमीसेलुलोज, Cellulose, pectins, proteins, lignin. Lignin यहाँ पे इस्टा हो जाता है, लिग्निन या फिर इसी को हम बोल सकते हैं क्यूटिन। तो इस टर्म को, इस पॉइंट को आप जो है याद रखना। प्राइमरी सेल वॉल जब बनता है तो उस प्रोसेस को हम इंटुससेप्शन बोलते हैं। जब सेकेंडरी सेल वॉल बनता है इस प्रोसेस को हम एक्रीशन बोलते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये primary cell wall, secondary cell wall समझ में आ गया होगा। तो चलिए एक बार इसको जो है हम देख लेते हैं लिखित हुए फॉर्म में। तो देखिए फ्रेंड्स सेल वॉल, अब इसके बारे में देखिए सेल वॉल के बारे में। तो it is non living rigid structure called the cell wall. Cell wall कैसा होता है? नॉन लिविंग रिजिड स्ट्रक्चर होता है। Forms an outer covering for the plasma membrane of fungi and plant. ये हमारे एनसीईआरटी की लाइन है कि ये प्लाज्मा फंजाई और प्लांट में जो है पाया जाता है। और किस चीज़ की आउटर कवरिंग है? Plasma membrane की। Plasma membrane की आउटर कवरिंग है। अगर ये हमारा plasma membrane है तो इसके बाहर पाया जाता है हमारा सेल वॉल। इस बात को आप याद रखना कि plasma membrane की आउटर कवरिंग है सेल वॉल। तो आगे देखिए यहाँ पे cell wall not only gives shape to the cell and protect the cell from mechanical damage and infection. मैंने क्या बोला कि जो सेल वॉल होता है ऐसा नहीं है कि वो उसको केवल शेप देता है, शेप के बजाय ये उसको मैकेनिकल डैमेज या फिर इन्फेक्शन या इंजरी से प्रोटेक्ट भी करता है हमारे सेल को। It it also help in cell to cell interaction, यानी सेल से सेल के इंटरेक्शन में भी हेल्प करता है। Provide barrier to undesirable macromolecule, ये जो है माइक्रोमालिक्यूल के माइक्रोमालिक्यूल जो है जो कि अनडिजायरेबल है वो हमारे सेल में इंटर ना कर जाए, इस चीज के लिए भी वो बैरियर प्रोवाइड करता है, यानी उसको रोकता है। अब ये मतलब क्या है अभी मैं आपको समझाती हूँ कि ये क्या है कि अनडिजायरेबल माइक्रोमालिक्यूल को रोकने का क्या है। एक सेकेंड देखिए फ्रेंड्स, एनसीईआरटी में लिखा हुआ एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आपको हर एक टर्म को समझना बहुत जरूरी होता है। तो इस तरह से ये हमारा क्या होता है, plasma membrane होता है, जो कि हमने पढ़ा ये कैसा होता है, लिपिड बाई लेयर होता है। तो ये हो गया हमारा plasma membrane. और plasma membrane की आउटर कवरिंग यहाँ पे क्या है, ये मान लीजिए ये है हमारा सेल वॉल। Plasma membrane की आउटर कवरिंग क्या है, सेल वॉल। तो यहाँ पे जो है सेल वॉल है और सेल वॉल में मैट्रिक्स ये सब जो है भरे हुए हैं। अब मान लीजिए यहाँ एक ये क्या है, एक बड़ा सा पार्टिकल है, इसको हम बोल रहे हैं कि ये माइक्रोमालिक्यूल है। क्या है, मैक्रो मॉलिक्यूल है एक मैक्रो, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा पार्टिकल है और ये इसको हम क्या बोल रहे हैं, माइक्रो। तो हम क्या पढ़ रहे हैं कि जो सेल वॉल होता है ये माइक्रो मॉलिक्यूल के लिए बैरियर का काम करता है। अब अगर सोचो ये यहाँ से जो है पास करना चाहे, अंदर घुसना चाहे, कर सकता है? नहीं कर सकता। लेकिन ये जो छोटा सा हमारा माइक्रो यानी माइक्रो मॉलिक्यूल है ये क्या करेगा, और मान लीजिए ये हमारे plasma membran में यहाँ पे क्या होंगे, मैंने आपको बताया था कुछ प्रोटीन्स इस तरह से इसमें धसे होंगे। अब ये जो माइक्रो मॉलिक्यूल है इस तरह से आएगा और इसके अंदर से पार होके बाहर निकल जाएगा, लेकिन ये जो माइक्रो मॉलिक्यूल है ये इसके अंदर नहीं जा पाएगा। तो सेल वॉल क्या कर रहा है, माइक्रो मॉलिक्यूल को प्रिवेंट कर रहा है, अंदर जाने से रोक रहा है, बैरियर प्रोवाइड कर रहा है। तो उस लाइन का यही मतलब है। तो I hope friends ये आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे क्या बोल रहा है कि माइक्रो मॉलिक्यूल को रोकता है। तो आगे देखिए फ्रेंड्स, ये समझ लीजिए एक हिसाब से इसका क्या है, फंक्शन है। Cell wall not only gives shape, यानी ये केवल शेप नहीं देता, इसको प्रोटेक्ट भी करता है, इन्फेक्शन से बचाता है, सेल से सेल से सेल के इंटरेक्शन में हेल्प करता है, अनडिजायरेबल माइक्रो मॉलिक्यूल के लिए ये जो है बैरियर का काम करता है। अब देखिए algae have cell wall made up of cellulose, galactans, mannans and minerals like calcium carbonate, while in other plants it consists of cellulose, hemicellulose, pectins and proteins. यही मैंने आपको बताया कि जो एल्गी का सेल वॉल होता है वो सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनन्स, मिनरल जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, ये सब इन सब चीज़ों का जो है बना है। लेकिन जो हमारे अदर प्लांट्स होते हैं उसमें जो है cell wall cellulose, hemicellulose, pectins, proteins का बना होता है। तो I hope ये वो बात जो मैं अभी बोल रही थी अब आपको ये क्लियर हो रहा होगा अच्छे से। अब देखिए the cell wall of a young plant cell, जो एक यंग प्लांट सेल है उसका cell wall, the primary wall is capable of growth. अब ये जो प्राइमरी वॉल होता है ये क्या होता है, ये ग्रोथ करने के लिए कैपेबल होता है, which gradually diminished as a cell mature, यानी जैसे जैसे सेल मेच्योर होता जाता है, जैसे मान लीजिए एक छोटा सा नन्हा सा पौधा है तो उसमें अभी क्या होगा, उसमें तो अभी प्राइमरी सेल वॉल होगा, तो वो क्या करता है, वो ग्रोथ करता है धीरे धीरे। तो हम यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि जो हमारा प्राइमरी सेल वॉल होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट हो सकता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में। तो याद रखना primary cell wall meristematic tissue में प्रेजेंट होता है, जिससे यहाँ पे ग्रोथ जो है वो कैपेबल हो सकता है। लेकिन जैसे जैसे सेल जो है मेच्योर होता जाएगा, प्राइमरी सेल वॉल क्या होगा, डिमिनिश्ड होता जाएगा और यहाँ पे secondary wall is formed on the inner, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकेंडरी वॉल फॉर्म हो, हो जाएगा toward membrane side of cell. तो अब ये आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा कि जब एक छोटा सा नन्हा सा पौधा होता है तो उसमें क्या होता है, प्राइमरी सेल वॉल होता है। जैसे जैसे वो बढ़ेगा, यानी जैसे जैसे उसके सेल मेच्योर होंगे, यहाँ पे सेकेंडरी वॉल फॉर्म होने लगेगा और जो हमारा प्राइमरी सेल वॉल है वो डिमिनिश हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये आपको जो है समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आता है लैमेला। अब ये लैमेला क्या है, तो आप देखेंगे जैसे मान लीजिए एक कोई सेल है, इस तरह से ये सेल है, और जब ये सेल डिवाइड करेगा, ये सेल जो है जब डिवाइड करेगा, इसको हम बोलते हैं साइटोकाइनेसिस, यानी जब साइटोकाइनेसिस होगी तो ये सेल डिवाइड करेगा और इसके बीच में एक प्लेट इस तरह से फॉर्म हो जाएगी जिसको हम बोलते हैं मिडिल लैमिला। क्या बोलते हैं, मिडिल लैमिला। और ये जो मिडिल लैमिला फॉर्म होती है, इसको क्या कोई ब्रेक कर सकता है, इसको कोई डाइजेस्ट कर सकता है? तो यस, यहाँ पे एक होता है पॉलीगैलेक्टोरुनेज, पॉलीगैलेक्टोरुनेज एंजाइम। तो फ्रेंड्स ये क्या करता है, ये मिडिल लैमिला को डाइजेस्ट कर देता है और इसी के वजह से क्या होता है, राइपनिंग ऑफ फ्रूट, यानी इसी के वजह से हमारा फल जो है वो पकता है। यानी जो हमारा कच्चा फल होता है वहां पे क्या होता होगा, वहां पे मिडिल लैमिला होता होगा। लेकिन जब ये मिडिल लैमिला धीरे धीरे गल जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या, वो जो हमारा फल होगा वो क्या हो जाएगा, पक जाएगा, राइप हो जाएगा। तो याद रखना मिडिल लैमिला के वजह से ही वो, जैसे मान लीजिए एक कच्चा आम है एक पक्का आम, तो आप ये देखिए जो कच्चा आम है हमारा उसमें मिडिल लैमिला है, जो पक्का है वहां पे मिडिल लैमिला खत्म हो चुका है, इसलिए वो क्या हो गया, जैसे कोई फ्रूट जब पिलपिला सा हो जाता है तो क्या होता है, वहां पे मिडिल लैमिला बिल्कुल भी नहीं रह जाती, इसलिए वो पिलपिला सा हो जाता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, it is the first structure to be formed during cytokinesis. Cytokinesis क्या है, एक सेल का दो सेल में डिवाइड हो जाना, एक सेल का दो सेल में डिवाइड हो जाना साइटोकाइनेसिस। तो यहाँ पे ये टर्म अभी छोड़ दीजिए, सेल डिवीजन में अच्छे से देखेंगे। कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस, अगर न्यूक्लियस डिवाइड हो तो कैरियोकाइनेसिस, अगर साइटोप्लाज्म डिवाइड हो तो साइटोकाइनेसिस, इस तरह से। अब देखिए middle lamella is a layer mainly of calcium pectate, यानी ये जो लेयर यहाँ पे बीच में बन रही है दो सेल के बीच में, ये जो लेमिला है ये किसका बना होता है, कैल्शियम पेक्टेट का। Which holds or glues the different neighbouring cell together, जो कि दो डिफरेंट सेल को क्या करती है, नेबर, मतलब जैसे देखिए एक cellwall, एक सेकेंड, एक सेल वॉल ये है, एक सेल वॉल ये है, मतलब इस, इसको कनेक्ट करने का, इसको जोड़ने का काम किसके वजह से होता है, यहाँ पे जो है मिडिल लैमिला के वजह से होता है। यानी क्या बोला जा रहा है कि middle lamella is layer mainly of calcium pectate which holds are glues. Glues means क्या होता है, चिपकाना। तो मतलब दो सेल को एक साथ पकड़ के रखती है, उसको चिपका के रखती है डिफरेंट नेबरिंग सेल, यानी ये सेल ये सेल क्या है, नेबर है एक दूसरे के, तो इसको चिपका के रखने का काम किसका होता है, लैमेला का। It is known as cementing layer. इसको हम क्या बोलते हैं, सीमेंटिंग लेयर। इसको हम सीमेंटिंग लेयर भी बोल सकते हैं। अब सीमेंटिंग लेयर क्यों, सीमेंट क्या करता है, दो एक ईंट से दूसरे ईंट को चिपकाता है सीमेंट, उसी तरह से एक सेल को दूसरे सेल से चिपकाता है कौन, लैमेला। इस वजह से इसको हम क्या बोल देते हैं, सीमेंटिंग लेयर। अब यहाँ पे देखिए function of cell wall. Cell wall protect the protoplasm and give a mechanical support to cell. Cell wall gives a particular size and shape to cell. Function in form of exoskeleton of cells. तो यहाँ पे क्या है, वही आ गई बात फिर से, सेल वॉल जो है प्रोटोप्लाज्म को प्रोटेक्ट करता है, एक मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है सेल को। सेल वॉल जो है पर्टिकुलर साइज और शेप देता है सेल को, और इसके एक्सोस्केलेटन को बनाने में भी जो है ये हेल्प, एक्सोस्केलेटन क्या होता है, इसका बाहरी आवरण, इसको बनाने में भी ये हेल्प करता है। Cell wall is permeable so it help in transport of water. अगर ये परमिएबल ना होता तो ट्रांसपोर्ट का, अ, मतलब सॉरी वाटर का ट्रांसपोर्ट, मिनरल का ट्रांसपोर्ट, ये सब हो ही नहीं पाता। तो ये क्या होता है, ये परमिएबल होता है। जो हमारा plasma membran होता है वो कैसा होता है, सेमी परमिएबल होता, सॉरी सेलेक्टिवली परमिएबल होता है। और सेल वॉल हमारा परमिएबल होता है, और यहाँ से जो है transport of water, transport of mineral substances, ये सब होते हैं। Cell wall plays an important role in absorption, transpiration, transport and secretion. तो ये भी इसके जो है अदर इंपॉर्टेंट रोल हैं, एब्जॉर्प्शन, ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपोर्ट, सिक्रीशन एटसेट्रा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे की नोट्स कुछ। Parenchymatous cell and meristematic cell are formed of only primary cell. वही मैंने आपको बताया कि एक बेबी यंग प्लांट है, एक छोटा सा जो है हमारा कोई क्यूट सा पौधा है, तो वहां पे क्या होता है उसमें, उसमें मेरिस्टेमेटिक सेल होता है, और मेरिस्टेमेटिक सेल में ही क्या होता है, प्राइमरी सेल, प्राइमरी वॉल होता है। सेकेंडरी वॉल तो ग्रोथ करता नहीं है, और मेरिस्टेमेटिक सेल क्या होता है, ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जाहिर सी बात है वहां पे कौन सा वॉल पाया जाएगा, प्राइमरी सेल वॉल पाया जाएगा। तो वही बोला जा रहा है कि जो हमारा पैरेन्काइमेटस सेल है और जो हमारा मेरिस्टेमेटिक सेल है, ये केवल, केवल जो है ये प्राइमरी सेल वॉल के बने होते हैं। Secondary wall is absent in meristematic cell. Meristematic cell में सेकेंडरी वॉल क्या होता है, अब्सेंट होता है।
Tertiary wall और secondary wall are commonly known as secondary thickening. वही मतलब जब एक सेल है और इसके अंदर थिकनिंग होती जाए होती जाए, फिर इस पे थिकनिंग हो, फिर इस पे हो, तो इसको हम क्या बोल देंगे, सेकेंडरी थिकनिंग्स। और यहाँ पे देखिए, यही, ये भी मैंने आपको बताया कि fruits become soft and juicy due to dissolving of middle lamella, यानी जब मिडिल लैमिला डिजॉल्व हो जाती है, गल जाती है, तब हमारे फ्रूट्स क्या हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, जूसी हो जाते हैं, यानी हम क्या बोल सकते हैं, पिलपिले हो जाते हैं। अब यहाँ पे एक टर्म और आता है हमारा प्लाज्मोडेस्मेटा। अब ये प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होता है, जैसे देखिए यहाँ पे ये हमारा एक सेल है और ये हमारा जो है एक सेल है। तो आप यहाँ पे देखिए, ये एक हमारा सेल वन, इसको हम सेल टू बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इस सेल को इस सेल से अटैच, देखिए इस तरह से ये जो होता है, ये होता है हमारा डेस, प्लाज्मोडेस्मेटा, और इसके बीच से यहाँ से क्या जाता है, मिडिल लैमिला। ये हो गया हमारा मिडिल लैमिला, और यहाँ से ये है हमारा प्लाज्मोडेस्मेटा, और ये हो गई हमारी plasma membran, और ये हो गया सेल वॉल। तो देखिए ये क्या करने का काम कर रहा है, ये इस सेल से इस सेल को जोड़ने का काम कर रहा है। क्या कर रहा है, इस सेल से इस सेल को क्या करने का काम कर रहा है, जोड़ने का काम कर रहा है। ये इस सेल का साइटोप्लाज्म है, ये इस सेल का साइटोप्लाज्म है। तो I hope आपको ये स्ट्रक्चर समझ आया होगा कि ये है हमारा साइटोप्लाज्म। तो अब देखिए प्लाज्मोडेस्मेटा के बारे में क्या दिया है, Cytoplasmic bridge between adjacent cell are called plasmodesmata. Cytoplasmic bridge, जैसे हमारा एक सेल का साइटोप्लाज्म दूसरे सेल का साइटोप्लाज्म, एक सेल ये इसका साइटोप्लाज्म, एक सेल ये इसका साइटोप्लाज्म, दोनों के बीच में ब्रिज का काम करने वाला कौन है, प्लाज्मोडेस्मेटा। वही बोला जा रहा है कि साइटोप्लाज्मिक ब्रिज बिटवीन एडजेसेंट, एक सेल ये एक सेल ये, आर कॉल्ड प्लाज्मोडेस्मेटा। तो प्लाज्मोडेस्मेटा क्या है, cytoplasmic bridge between two adjacent cell. Plasmodesmata contain E R tubules called ट्यूब्यूल्स। जो प्लाज्मोडेस्मेटा होता है इसमें क्या होता है, ई आर ट्यूब्यूल्स होता है, जिसको हम बोलते हैं डेस्मोट्यूब्यूल्स। क्या बोलते हैं, डेस्मोट्यूब्यूल्स। इसको आप याद रखना। Due to presence of plasmodesmata entire protoplasm are found in form of continuous system which is called symplast, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिम्प्लास्ट। यानी इसी प्लाज्मोडेस्मेटा के वजह से जितने यहाँ पे इंटायर प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, in the form of continuous system, एक कंटिन्यूअस सिस्टम के फॉर्म में होता है, जिसको हम सिम्प्लास्ट बोल देते हैं। The cell wall and middle lamellae may be traversed by plasmodesmata which connect the cytoplasm of neighbouring cell. यानी जो सेल वॉल होता है, जो मिडिल लेमिला होता है, वो जो है प्लाज्मोडेस्मेटा के, प्लाज्मोडेस्मेटा के ट्रांसवर्स होता है, जो कि साइटोप्लाज्म को क्या करता है, कनेक्ट करने का काम करता है, जो नेबरिंग सेल होता है उसके। तो आई होप फ्रेंड्स ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि जो प्लाज्मोडेस्मेटा है दो एडजेसेंट सेल को जो है जोड़ने का काम करता है। इसमें जो ई आर पाया जाता है उसको हम डेस्मोट्यूब्यूल्स बोलते हैं। और इसमें मतलब ये जो प्लाज्मोडेस्मेटा है इसकी वजह से जो प्रोटोप्लाज्म है उसमें एक कंटिन्यूअस सिस्टम होता है जिसको हम सिम्प्लास्ट बोल देते हैं। जो सेल वॉल और मिडिल लेमिला होता है ये may be transverse by plasmodesmata, plasmodesmata के थ्रू ये ट्रेवर्स हो सकता है और जो कि दो साइटो, दो नेबरिंग सेल के साइटोप्लाज्म को कनेक्ट करने का काम करता है। अब यहाँ पे देखिए cellulose formation takes place in the presence of cellulose synthesis enzyme, यानी जो सेलुलोज फॉर्मेशन होता है, या-, यानी जो हमारा सेल वॉल होता है वो किसका बना होता है, सेलुलोज का। तो जो सेलुलोज फॉर्मेशन होता है वो किसके प्रेजेंस में होता है, एक एंजाइम होता है जिसका क्या नाम है, सेलुलोज सिंथेटेज। क्या नाम है, सेलुलोज सिंथेटेज एंजाइम होता है। इसके प्रेजेंस में सेलुलोज फॉर्मेशन होता है, which is present in membrane, जो कि मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है। मेम्ब्रेन मीन्स, मेम्ब्रेन बोले तो cell membrane. A special protein called expansin, एक स्पेशल प्रोटीन होता है जिसको हम एक्सपेंशन बोलते हैं, help in growth of cell wall by losing the cellulose microfibril and addition of new cell wall material takes place in the space. यानी जो हमने देखा था कि सेलुलोज माइक्रोफिब्रिल होते हैं उसको लूज कर देता है कौन, expansin. In addition and addition of new cell wall material takes place, और उसके बाद जो है यहाँ पे न्यू सेल वॉल जो है यहाँ पे फॉर्म होता है। Thus expansin is known as cell wall loosening factor. और ये जो एक्सपेंशन है यानी ये जो प्रोटीन है इसको हम क्या बोल देते हैं, सेल वॉल लूजनिंग फैक्टर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से जो सेल ऑर्गेनेल्स है इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है कंटिन्यू करेंगे। I hope आज जो आपको मैंने बताया आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं जो है आपको दिखा देती हूँ प्राइमरी सेल वॉल और सेकेंडरी सेल वॉल में डिफरेंस क्या है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये है हमारा प्राइमरी सेल वॉल और सेकेंडरी सेल वॉल। तो यहाँ पे space is large between cellulose microfibril. Microfibril क्या है? जब मैंने आपको दिखाया कि दो सेल वॉल है, इसके बीच में कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? सेलुलोज माइक्रोफिब्रिल। तो यहाँ पे इसके बीच में जो स्पेस होता है वो लार्ज होता है, लेकिन जो सेकेंडरी सेल वॉल है वो प्राइमरी सेल वॉल के डिपोजिशन से ही बनती है। तो यहाँ पे जो स्पेस होता है वो लेस हो जाता है। यानी सोचो कोई चीज़ ऐसे है, अब जब इसी के बीच में यहाँ पे डिपोजिशन होगा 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 तो इसके बीच में स्थान जो है वो क्या हो जाएगा? लेस हो जाएगा। तो उसी तरह से बोला जा रहा है कि यहाँ पे सेलुलोज में माइक्रोफिब्रिल जो है स्पेस लार्ज होता है, जबकि यहाँ पे स्पेस क्या होता है? लेस होता है। इसमें पेक्टिन हेमीसेलुलोज सेलुलोज होता है, जबकि यहाँ पे pectin hemicellulose cellulose plus lignin भी होता है, ये याद रखना। अब यहाँ पे देखिए प्राइमरी सेल वॉल जो है वो freely permeable for water and small solute, जबकि जो सेकेंडरी सेल वॉल है वो डिपोजिशन की वजह से बना है, इसलिए ये क्या हो सकता है? इम्परमिएबल हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन डिपोजिट। यानी अगर डिपोजिशन बहुत ज़्यादा हो गया तो ये क्या हो जाएगा? इम्परमिएबल हो जाएगा। तो याद रखना जो प्राइमरी सेल वॉल है वो परमिएबल हो सकता है, लेकिन सेकेंडरी सेल वॉल परमिएबल नहीं हो सकता। तो फ्रेंड्स इसको आप जो है रिवाइज कर लेना अच्छे से। देखिए जब भी मैं कोई, जैसे जो भी टॉपिक मैं आपको पढ़ाती हूँ उसका एक समरी जो है आप कमेंट में लिख लिया करिए, इससे आपको रिवीजन भी हो जाएगा और बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो जैसे मैंने आपको आज सेल वॉल पढ़ाया, तो आप जो है जाइए वहाँ पे लिखिए सेल वॉल जो है, आपको इस पूरे वीडियो से क्या समझ में आया उसको शॉर्ट में लिखते जाइए। जैसे सेल वॉल है डेड होता है, उसके फंक्शन जो है दो तीन जो भी मैंने बताया उसको लिखिए। फिर यहाँ पे जो मैंने दो टर्म आपको बताया कि जब सेल जो है केमिकल रिलीज करता है तो वो टर्म क्या है, इंटरसेप्शन। जब प्राइमरी सेल वॉल से ही सेकेंडरी सेल वॉल बनता है उसके डिपोजिशन के द्वारा, तो उस टर्म को हम एक्रीशन बोलते हैं। तो ये जो है इन सब चीज़ों को आप जो है लिखिए, तो इसको आप कमेंट में लिख दीजिए। और आपको वीडियोज़ कैसे लगा ये भी आप फीडबैक अपना दे सकते हैं, फीडबैक देना मत भूला करिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में ही तक, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.